जलते घर को देखने वाले फूस का छप्पर आपका भी है। आपके पीछे तेज हवा है, आगे मुकद्दर आपका भी है। उसके कत्ल पर मैं चुप था, मेरा नंबर अब आया और मेरे कत्ल पर तुम चुप हो, अगला नंबर आपका है। लेकिन आज का द्रोणाचार्य जो केंद्र के सत्ता में बैठा है, बहुजन समाज के बच्चों का पूरा शिक्षा के क्षेत्र में पूरा का पूरा हाथ काट चुका है। वोट लेने के लिए हिंदू और पद प्रतिष्ठा देने के लिए हम शूद्र। बीजेपी और कांग्रेस में कोई अंतर नहीं, एक ही सिक्का का दो पहलू। अच्छा बताइए, अगर हिंदुत्व खतरे में है, हिंदुत्व को बचाना है तो अमित शाह का बेटा क्यों नहीं आ रहा है? बीजेपी आरएसएस के जितने भी नेता लोग हैं, उनके बेटा हिंदुत्व को बचाने क्यों नहीं आ रहा है? अपने बेटा को पढ़ने के लिए विदेश भेजता है और वो भी सी एस सी एस टी के बच्चों को हाथ में धर्म का झंडा थमाता है।
दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर लक्ष्मण यादव, जो बहुजन समाज के मुद्दों पे मुखरता से बोलते थे, उनको उनकी नौकरी से निकाल दिया गया है। अब वे प्रोफेसर नहीं रहे। उन्होंने कहा है कि हमारी धड़कन छीन ली गई। इसी पे बात करेंगे। फतेह बहादुर सिंह हैं, कुशवाहा हैं ये। फतेह बहादुर सिंह आरजेडी से विधायक हैं, कुशवाहा समाज से आते हैं। सर, जिस प्रकार से प्रोफेसर लक्ष्मण यादव को दिल्ली यूनिवर्सिटी से प्रोफेसर के पद से निकाल दिया गया।
पहला नंबर के मैं कुशवाहा नहीं हूँ, समझ गए, मैं मौर्य वंशी हूँ और मैं सम्राट अशोक और चंद्रगुप्त मौर्य का मैं वंशज हूँ। कुशवाहा इन मनुवादियों का दिया हुआ नाम है कि मौर्य वंश का इतिहास का पता न चले और बहुत ही चलाकी से वाल्मीकि रामायण में जो है इन लोगों ने मौर्य वंश को कुश वंश में तब्दील कर दिया।
राम के वंशज आप नहीं हैं, राम के बेटे लव और कुश। कुशवाहा वहां से।
अरे राम तो मौर्य वंश का हत्यारा है, पुष्यमित्र शुंग ही तो राम है, राम कोई दूसरा है, पुष्यमित्र शुंग ही राम है।
अच्छा सर, सवाल मेरा यह है कि जिस प्रकार से बहुजन प्रोफेसर कह लीजिए यादव जी थे, उनको उनके पद से हटा दिया गया और जिस प्रकार से मुखरता से बहुजन समाज के मुद्दों पर बोल रहे थे, सरकार से सवाल पूछ रहे थे, क्या यह सरकार को खटक गई और इनको नौकरी गंवानी पड़ी?
ये लक्ष्मण यादव से ही नहीं, पहले भी, पहले ही इसका शुरुआत हो चुका है और इस पर मैं कहूँगा कि जलते घर को देखने वाले फूस का छप्पर आपका भी है।
आपके पीछे तेज हवा है, आगे मुकद्दर आपका भी है। उसके कत्ल पर मैं चुप था, मेरा नंबर अब आया और मेरे कत्ल पर तुम चुप हो, अगला नंबर आपका है। यही अगर देश के बहुजन लोगों ने एक नहीं हुआ तो बारी बारी सबके साथ यही होने वाला है।
अभी सर एक और मामला है कि तेरह हजार बहुजन समाज के छात्र आईआईटी और आईआईएम जैसे देश के उच्च संस्थानों से ड्रॉप आउट हो जाते हैं। क्या वजह मानते हैं जिस प्रकार से रोहित वेमुला को प्रताड़ना मिली मानसिक तौर पे उसने उन्होंने शहादत दे दिया, तो तेरह हजार बहुजन समाज के छात्र अचानक ड्रॉप आउट हो जाते हैं, क्या वजह मानते हैं आप लोग?
इस पर जो है पूरे देश के बहुजनों को को जो बहुजनों के साथ बारी बारी हो रहा है, पूरे देश के बहुजन को आंदोलन करना चाहिए और सड़क पर आना चाहिए। सड़क पर नहीं आएंगे तो यही होगा। अब जिस समय पूरा देश कोरोना से जूझ रहा था, उस समय सरकार नई शिक्षा नीति ला रही थी, lateral entry, closure and merger. लगभग साठ हज़ार विद्यालय तो नौ साढ़े नौ वर्षों में आपका बंद हो चुका है। और क्लोजर एंड मर्जर जो नई शिक्षा नीति लाया है, जो पैंतालीस हज़ार डिग्री कॉलेजें हैं, उसको भी क्लोज एंड मर्ज मर्ज कर करके ये लोग पंद्रह हज़ार पर लाएंगे। और अडानी और अंबानी का बड़े बड़े यूनिवर्सिटी खुलेगा, वैसा हाँ विदेश से भी आएगा।
विदेश से भी आएगा कैंपस।
और वैसा यूनिवर्सिटी जो पूर्व काल में द्रोणाचार्य का गुरुकुल चलता था, जिसमें पढ़ाने वाले भी खास लोग थे और पढ़ने वाले भी खास लोग हैं, वही द्रोणाचार्य का यूनिवर्सिटी खुलेगा। और उस समय का द्रोणाचार्य तो केवल एकलव्य का अंगूठा काटा था, लेकिन आज का द्रोणाचार्य जो केंद्र के सत्ता में बैठा है, बहुजन समाज के बच्चों का पूरा शिक्षा के क्षेत्र में पूरा का पूरा हाथ काट चुका है।
क्या मानते हैं सर जिस प्रकार से जो पावर सेंटर हैं, college, university, judiciary, bureaucracy, business, culture, ये जो पावर सेंटर है, यहाँ बहुजन समाज एक तो पहले से नहीं है, इक्का दुक्का है, कुछ बात रखते हैं तो उनको निकाल दिया जाता है।
सब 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 पर वो कब्जा कर चुका है। और वही नहीं, पूरे देश का जितने सचिवालय है, अब देखिए ना, 400 लगभग संयुक्त सचिव बनाया लेटरल एंट्री के द्वारा। जो हमारे आपके बच्चे यूपीएससी पास करते थे तो प्रमोशन होते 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 संयुक्त सचिव तक जाते थे, तो वो डायरेक्ट जो है 400 लेटरल एंट्री के द्वारा संयुक्त सचिव बनाने का काम किया है। उसमें एक भी ओबीसी एससी एसटी के लोग नहीं हैं।
और देखिए, इन लोगों के पास कोई मुद्दा नहीं है, इन लोगों के पास एक ही मुद्दा है, हिंदुत्व का मुद्दा। लेकिन बहुजन समाज के इनके हिंदुत्व को समझना पड़ेगा। ये लोग कह रहे हैं कि हिंदुत्व खतरे में है, अस्सी परसेंट हिंदू एक हो जाओ।
हम्म।
तो मैं उन्हीं लोगों से पूछता हूँ, अगर हिंदुत्व खतरे में है और मुसलमान हमारा दुश्मन है हिंदुओं का, तो सावित्री बाई फूले पर गोबर और पत्थर फेंकने वाला लोग कौन था? मुसलमान था, सिख था या ईसाई था? कौन लोग थे? अगर मुसलमान हमारा दुश्मन है तो नब्बे में जो हमें आरक्षण मिला था, उस आरक्षण का विरोध करने वाला कौन था? कोई मुसलमान था क्या?
मंडल कमीशन का।
हाँ, कोई हम्म? अगर हम भी हिंदू हैं या वो भी हिंदू है तो देश के लगभग सात सौ छियासी, कितना यूनिवर्सिटी है? सात सौ छियासी है। सात सौ छियासी सतासी जो जो देश में यूनिवर्सिटी है, उस यूनिवर्सिटी में एक भी कुलपति ओबीसी एस सी एस टी के लोग क्यों नहीं? सारा कुलपति वही है। तो मतलब वोट लेने के लिए हिंदू और पद प्रतिष्ठा देने के लिए हम शूद्र हैं।
इस पर सर जवाब दिए हैं जेपी नड्डा, अभी संसद में सत्र चल रहा है। उन्होंने कहा है कि आपने सत्तासी जो सतासी जो नब्बे जो कैबिनेट सेक्रेटरी हैं उसमें से मात्र तीन ओबीसी गिना रहे थे राहुल गांधी जी। उनको जवाब दिया है कि चौदह से पहले आपके शासनकाल में कितना था, जो पहले था वही परंपरा चल रहा है।
मैं तो मैं तो अभी उनके इंटरव्यू में बोला ना कि बीजेपी और कांग्रेस में कोई अंतर नहीं, एक ही सिक्का का दो पहलू है।
आपके साथ है कांग्रेस सर इंडिया में,
अरे देखिए, मैं कह रहा हूँ कि ये मेरा विचार है, व्यक्तिगत विचार है।
व्यक्तिगत।
कोई व्यक्तिगत मतलब की सोच पर रोक नहीं लगा सकता है ना। जो मैं देखते आया हूँ, जो सत्य है। अगर कांग्रेस अगर देश चलाया होता अच्छा से, तो आज संविधान पूर्णतः लागू रहता।
इशारा क्या है कि बहुजन समाज के लिए कांग्रेस काम नहीं कर पाती है, उसमें भी जो सवर्ण लॉबी है वो बीजेपी माइंडसेट के स्लीपर सेल टाइप के हैं।
जैसे ही कांग्रेस का केंद्र में सरकार बनेगा, बीजेपी के जितने स्वर्ण लीडर हैं सारे कांग्रेस में में फिर आ जाएंगे और फिर वही स्थिति होगा देश के।
बहुजन समाज का मुद्दा बचा रह जाएगा।
हाँ, वही होगा।
हम्म,
तो देश का अगर बहुजनों का भला चाहते हैं आप, तो थर्ड फ्रंट बनना चाहिए और गैर कांग्रेसी गैर बीजेपी गठबंधन हो।
हम्म। बहन जी,
अरे मैं तो बोल ही दिया, गैर कांग्रेसी गैर बीजेपी गठबंधन बनना चाहिए।
हम्म।
जितने देश के बहुजन लीडरशिप है सबको एक होना चाहिए।
आप चाहते हैं कि बहन जी, ओवैसी वगैरह सब एक सब एकजुट हो जाए, ट्राइबल आर्मी, भीम आर्मी।
सारे सारे लोग, सारे सारे लोग, सारे लोग एक हो जाएंगे तभी जो है, अगर ये लोग सारे लोग एक हो गए तो बीजेपी का पूरे देश में खाता नहीं खुलेगा।
तो पीएम का चेहरा सर कौन? फिर पीएम के चेहरे की बात होती है जब भी, तो आप लोग क्या चाहते हैं कि बहुजन समाज के लोग पीएम बने?
बहुजनों में पीएम का कमी है।
हम्म,
हुँ? जितने बहुजन लीडरशिप हैं सारे पीएम के योग्य हैं, एक दो नहीं हैं।
हम्म,
जितने बहुजनों का पार्टी है, जितने लोग लीडरशिप हैं, सारे लोग पीएम के लायक हैं और इनसे अच्छा मतलब है। आप जिसको बोल रहे हैं, आप तो ये ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भी जो है उस समय उन्नीस सौ उन्नीस या अठा, मतलब उन्नीस सौ अठारह में
हम्म।
ब्राह्मणों को जज बनने पर रोक लगा दिया था।
उसने तो कहा दिया कि ब्राह्मणों का जो चरित्र है वो न्यायिक नहीं होता है।
ब्राह्मणों का न्यायिक चरित्र नहीं है, इसलिए ब्राह्मण जज नहीं होगा।
हम्म,
और देश को पूरा इतना दिन चलाया, लेकिन बाबा साहब के संविधान आज तक पूर्णतः लागू नहीं हुआ।
हम्म।
अब जिसने संविधान लिखा
अभी सर हम्म, हम्म,
उनको उनको सम्मान देने में ये लोग जो है देश, इन लोगों ने चालीस साल लगा दिया भारत रत्न देने में।
भारत रत्न देने में। अभी सर कोर्ट की आप बात करें, उसमें सर कॉलेजियम सिस्टम है, कुछ ही चंद परिवार हैं, वही जज बनते हैं, जज का बेटा जज, जज का पोता जज, वो सब वही चल रहा है।
कोलोजियम सिस्टम कौन लाया था? कोलोजियम सिस्टम जो पास हुआ, कब हुआ वो?
कांग्रेस की सरकार।
कांग्रेस की सरकार, पहले तो कांग्रेस था ही सर, कांग्रेस की ना सरकार में सर।
कांग्रेस पच्चीस साल पहले लगभग।
लगभग पचासी के आसपास में जो है,
हाँ पचासी के आसपास।
हम्म,
पचासी छियासी के आसपास में कोलोजियम सिस्टम लाया गया। तो इन्हीं लोगों का लाया हुआ मत है ना।
हम्म,
सब मिला जुला करके जो भी देश को चलाने वाले लोग रहे, दो ढाई साल उधर बीपी सिंह मतलब कि चलाए अच्छा से, जो बहुजनों के हित में।
हम्म, हम्म, हम्म।
कल अमित शाह आ रहे हैं सर।
सर एक सवाल और ले लेते हैं लक्ष्मण यादव जी को लेके, क्या वो उनको राजनीति में आना चाहिए? अभी देखिए प्रोफेसर, प्रोफेसर राकेश सिन्हा हैं, ऐसे कई प्रोफेसर हैं, संगीत रागी हैं, जो आरएसएस से ताल्लुकात रखते हैं, रोज़ टीवी पर आते हैं। एक तो सांसद हैं राज्यसभा के राकेश सिन्हा जी, बेगूसराय से आते हैं। ये लोग, इन लोग का प्रोफेसरी अच्छे से चल रहा है, लेकिन जो बहुजन हैं उनके उन, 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 उनको खतरा हो जाता है, उनको नौकरी से निकाल दिया जाता है। अभी रितु सिंह है, 103 दिन से सड़कों पे हैं। तो ये जो सिलसिला है यह कब तक चलता रहेगा?
यह तब तक चलेगा कि जब तक बहुजन अपने अधिकार को नहीं समझेंगे, देश के बहुजन ये नहीं, सच्चाई नहीं स्वीकार करेंगे कि हम इन लोगों के नज़र में शूद्र हैं, तब तक चलता रहेगा।
अभी जो आपके प्रदेश के बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं सम्राट चौधरी जी भी कुशवाहा समाज से ही आते हैं, वे कहते हैं कि ब्राह्मण श्रेष्ठ था, है, रहेगा। क्या प्रतिक्रिया है?
उन्हीं से पूछ लीजिए, अगर ब्राह्मण श्रेष्ठ है तो वो क्या है, नीच है क्या? उन्हीं से पूछ लीजिए।
बोला पूजनीय है, सब दिन पूजनीय रहेंगे।
अरे तो भाई वो क्या है पूजनीय? तो आज बताइए ना, भारत में पूरे विश्व का मतलब कि विश्व गुरु मतलब कौन हुआ? विश्व गुरु का नाम आपको पता है?
हम तो जानते हैं मोदी जी हैं।
तथागत गौतम बुद्ध।
यस।
तथागत गौतम बुद्ध से पहले ना कोई विश्व गुरु हुआ है और ना आगे कोई मतलब कि होने वाला है। तो
नालंदा विश्वविद्यालय के समय विश्व
तो पूजनीय जो है गौतम बुद्ध हुए कि पूजनीय ब्राह्मण हुआ, और हम लोग गौतम बुद्ध के वंशज हैं।
क्षत्रिय।
तो आप सम्राट चौधरी जी से पूछिए ना कि भाई जब ब्राह्मण श्रेष्ठ है या पूजनीय है तो आप क्या हैं, नीच हैं क्या? पूछिए उनसे।
एक नेता प्रतिपक्ष हैं, रोज आपके बारे में बोलते हैं विजय कुमार सिन्हा जी। अभी लालू जी कहीं गए हैं मंदिर में, तो वो ये कह रहे हैं कि लालू जी नौटंकी कर रहे हैं, उनको तेग बहादुर सॉरी फतेह बहादुर सिंह को ले जाना चाहिए, चंद्रशेखर प्रोफेसर चंद्रशेखर साहब को जो शिक्षा मंत्री हैं उनको ले जाना चाहिए। आपसे इतना प्रेम कैसे है विजय कुमार सिन्हा जी को?
विजय कुमार सिन्हा जी को बोलिए कि फतेह बहादुर जी अगर गलत बोल रहा है और आप में और आपके दल में ताकत है और जितने भी आपके धर्म गुरु और ज्ञानी लोग हैं तो गांधी मैदान में आ जाएं, ओपन में लाइव टेलीग्रास्ट कर करके डिबेट करा लें।
चैलेंज है,
चैलेंज है मेरा, डिबेट करा लें ओपन में।
वो बोलते हैं
लेकिन ये लोग चर्चा कराएंगे नहीं, क्योंकि झूठ के बुनियाद पर ये लोग टिके हुए हैं। जिस दिन ये लोग चर्चा करा दिया, पूरा देश में ये लोग नंगा हो जाएगा।
आपको सनातन विरोधी बताते हैं वो लोग।
आप कौन सनातन का बात कर रहे हैं? ये सनातन आया कहाँ से? पहले लोग बोलते थे कि दो ही रीति था, एक बौद्धिक और एक वैदिक। हम कुछ दिनों से ये सुन रहे हैं सनातनी सनातनी सनातनी, ये कहाँ से आया? इसके बाद मतलब हिंदू, हिंदू कहाँ से आया?
सनातन तो गौतम बुद्ध का है।
सनातन जो शब्द है गौतम बुद्ध का दिया हुआ शब्द है। ये सनातन इनका नहीं है। और असली आस्तिक मतलब हम हैं, गौतम बुद्ध अंबेडकर को मानने वाले लोग ही आस्तिक हैं, और बाकी काल्पनिक देवी देवताओं को मानने वाला सब नास्तिक है।
काल्पनिक बता रहे हैं सर आप।
आप उसी के ग्रंथ पढ़िए ना, जितने भी इन लोगों का ग्रंथ है उस ग्रंथ में कहीं हिंदू शब्द है?
पेरियार का दिए ना
कहीं हिंदू शब्द नहीं है। तो हिंदू ये आया कहाँ से? इन लोग तो वर्ण व्यवस्था से चलने वाले लोग हैं। सर्वश्रेष्ठ ब्राह्मण, उसके उससे थोड़ा सा मतलब नीचे क्षत्रिय, उससे और नीचे मतलब कि वैश्य, ये वैश्य नहीं, जो तेली हैं, हलवाई हैं, सूड़ी हैं, रौनियार हैं, सोनार हैं, ये वैश्य भी शूद्र हैं उनके मनुस्मृति में। अडानी और अंबानी जैसे बड़े बड़े पूंजीपतियों के लिए वैश्य का उसमें जिक्र है, क्योंकि इन लोगों के भी तो रामचरितमानस में जो है लिखा गया है ना, तेली कलवारा ये सब मतलब कि वही है,
हम्म हम्म हम्म।
समझ गए। तो हमारे यहाँ जो तेली तेली बनिया हलवाई सुनी सुनी ये सब जितने लोग हैं, ये सब भी, ये लोग भी शूद्र हैं उनके अनुसार। जो वैश्य का जिक्र है वो बड़े बड़े अडानी और अंबानी जैसे से पूंजीपति लोगों के लिए है, और बाकी जितने ओबीसी एससी एसटी के लोग हैं जो शूद्र हैं, जो इन तीनों वर्णों को सेवा करने के लिए पैदा हुए हैं।
तो ओबीसी शूद्र मानता कहाँ से अपने आप को?
मानने तो पड़ेगा।
वो सबसे अधिक हिंदू का झंडा तो ही ढो रहा है।
इसीलिए ओबीसी और एससी एसटी के साथ जो है इतना मतलब कि ये सब हो रहा है, अत्याचार हो रहा है।
लक्ष्मण यादव उदाहरण है।
लक्ष्मण यादव उदाहरण है, देख लीजिए। अच्छा बताइए, अगर हिंदुत्व खतरे में है, हिंदुत्व को बचाना है, तो अमित शाह का बेटा क्यों नहीं आ रहा है?
हम्म।
बीजेपी आरएसएस के जितने भी नेता लोग हैं, उनके बेटा हिंदुत्व को बचाने क्यों नहीं आ रहा है? तो अपने बेटा को पढ़ने के लिए विदेश भेजता है और ओबीसी एससी एसटी के बच्चों को हाथ में धर्म का झंडा थमाता है। पहले इन लोगों ने जबरदस्ती मतलब कि शिक्षा प्राप्त करने से रोका, अब अब धार्मिक उन्माद फैला कर करके बहुजनों को शिक्षा से रोक रहा है।
एक आखिरी सर सवाल ले लेते हैं ईवीएम को लेके, जिस प्रकार से कांग्रेस की करारी हार हुई है तीन राज्यों में, हालाँकि तेलंगाना में उसको उसको जीत मिली है, तो लगातार कांग्रेस के नेता हो या फिर मायावती जी भी और लगातार जो इंडिया गठबंधन के नेता हैं, सब कह रहे हैं ईवीएम में कुछ गड़बड़ी है। ईवीएम को लेके आपका क्या मत है?
ईवीएम में गड़बड़ी हो या न हो, लेकिन मैं समझता हूँ जो कांग्रेस का हार हुआ है वो कांग्रेस के अपना अहम के वजह से हार हुआ है। सदन में राहुल गांधी जी बोलते हैं कि ओबीसी नब्बे में तीन है, और मैं जिनकी जितना संख्या भारी मैं उनको उतना हिस्सेदारी दूंगा। और जब हिस्सेदारी देने का बात आता है, जब टिकट बांटने का बात आता है तो O B C S C S T उनको नज़र नहीं आता है। टिकट देंगे स्वर्णों को। आप समझिए कि जबकि स्वर्ण लोग तो कांग्रेस को वोट नहीं अभी कर रहे हैं, सारे बीजेपी को वोट देने वाले को आप टिकट दे रहे हैं, और जो आपको वोट दे रहा है उसको आप टिकट से मतलब कि टिकट से आप वंचित कर रहे हैं।
सब बीजेपी।
हार का कारण आपका यही है।
चलिए, फतेह बहादुर सिंह जी हैं आरजेडी से विधायक, और जिस प्रकार से लक्ष्मण यादव जी को उनके उनके कार्यों से हटाया गया, वहाँ से बातचीत शुरू हुई थी और तमाम तरह की बातचीत हुई है। आप भी अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में दीजिए। RAVI MEHTA, National Dastak, Patna.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।